कि मैंनों सब तो वरिया गाले लाग दिया कि इननना इंगलिश नूप पंजाबी मंगु सोखा कारता है कि थे पहला डिफिकल्टिज आंदियां सी गिया कुछ कोश्चन्स नहीं सी सामज आंदे जिद्धा इननने ट्रेक्स ने गिया इसपेशली जेड़े आपां है लिस्ट आफ हेडिंग जलाबदियां कि साथ एदना लागदा हुदा कि साथ जिमें कोड की दुमाख दे बिच पादन देने कि मक्दी गाल किया के मरियांची जान पादन देने साथ का हलो एवरिवन हेर इस रमन शर्मा विद आफ लाइन क्लास अजदा मेरा जिड़ा क्लास है आफ लाइन मेरे पड़ाओंच एनरजी लेवल हुएगा शायद मैं कदे इनना वदिया तरी के ना ना पड़ाया हो भी मैं सारी क्लास नो प्रामिस करदा कि मैं जिनना टाइम पड़ाओंगा अजदी क्लास लगपग अप्रोक्सिमेटली वन आवर होएगी जिनना पीक लेवल पड़ाया जाओगा मैं अपने स्टूडेंट्स नो अज एक अलदास दूँगा कि जेड़े बच्चे कहन देया कि रमन सर आईयल्स नहीं होंदे चाहे मेरे कोड़े इत्थे बैठेया चाहे मेरी ऑनलाइन क्लास लओंदेया या मेरी यह कलिए यूट्यूब देयोते वीडियोस देख देया करनेगा सर मेरे ट्रांसलेशन नहीं वधिया नहीं होंदी कई बच्चे कि रमन सर मेरे वकाबलरी नहीं वधिया नहीं होंदी ए बहाने ने बहाने मैं मेरे हर एक स्टूडेंट नूँ चाहे तुसी ये थे बैठेयों चाहे मेरी कोई वीडियो देखुगा यूट्यूब देव ते मैं हर एक स्टूडेंट नूँ प्रामिस करदा के मैं जिस तरीके ना तनु पढ़ाऊंगा तनुए पता लगूगा भी IELTS MAV पड़ा है जान देगा तुसी एक मेरी एक पड़ा ओंधी टेकनीक ते कंसंट्रेट करियो फिर तनुप पता लगूगा भी बाकिया नाड़ो रमन अड़के में है एगल याद रखियो एक बड़ी वधी अगल है केंदा नंबर वन ते ओना ओखा नहीं हैगा नंबर वन ते ओना सची ओखा नहीं हैगा पर नंबर वन ते टिकना बहुत ओख हैगा क्योंकि टिकना के अपने तो बड़ीया लोका नी एक्सपेक्टेशन हों दियाने मैं एन्नी के गाले जानदां के मैं तानों रीडिंग दा अज फेलन दा ब्लैक पड़ाऊंगा तानों हर एक स्टूडेंट नों पता लगूगा वियर बंदा एमवी पड़ा सकते जेड़े जेड़े बच्चे नों जित्थे जित्थे डाउट होगा मैं प्रामिस करदां बड़ा वदिया क्लियर करवाऊंगा मैंनू ताड तो इक चीज चाहिए ताड एनर्जी ते एट दा एंड ताड रिवियू तुसी खोल के रिवियू देऊंगे? कोई सांग कोई शरम नहीं कोई डर नहीं? बकिगला? चलो ए मेरा प्रामिस है मैं जिन्ना वदिया होके ताण उपड़ाऊंगा ते एट ताड़ा प्रामिस होना चाहिए गा के तुसी बिलकुल साच बोल लोंगे विसा नू कलास के में दी लगी दो तेन मोड़ियां दे रिविव, दो तेन कोड़ियां दे रिविव, खातम, ठीक है? अप अपने लेक्चर नू शुरू कर दिया है, तो पहला मैं सारे शुरूणे नों दसा है बंदे कोड़े एक चीज होनी चाहिए दिया है ओधा दिमाग बंदे को ले जे उदा माइंड है, उदा कंसेंटरेट दमाग है तो ठीक है? कंसेंटरेट करे है? हलाओ न मेरा कंसेंटरेट ना, हलाओ मैं बड़े दमाग न अपड़ा रही है एक बंदे ने की किता? तीर अंदाजी दी सखलाई देन लगया अकेडमी घोली भी तीर के में निशाना के में लणे उस दखाऊंगा केंदा ते आपनू काखवी नी होंदा सी अनाडी जमी कोड़ा कोई तीर नी चलोना होंदा सी पर बंदे कोड़े कला दमाग बहुत जादी सी तीर चलोन दी टेकनीक नी सी फिर भी अकेडमी कर ली ते फिर भी चला ली उदे कोड़े स्टूडेंट आए एडमीशन करती पैसे लेले बच्चे सारी आखे बैगे कहते लव सर जी सखाऊ तीर अंदाजी के में करनी है आओ बेटा सखाऊ ना तीर के में चलोने ने समने गोल सी गा तीर करया खिचिया पूरे मंच भी मैं पूरा मिड़े जे मारूंगा जरो मार्या तीर अंदी दूर जाके लग गया कोच साब जी आप मुरे होई सी समझगे मेरी गाला भी हाथ हूँ कोच साब तीर मार्या तीर अंदी दूर जाके होया दमाग ना पते हैं अपने बच्चे अनुखी कहना कहा ना देखो बेटे मैं ए तोनू एंस खाया है विजेडे बंदिरा त्यान नहीं होगा न ओधा तीर आए में बचुगा कहा न कोई गली टेंशन नलो मैं अगला तीर मार दा अगला तीर मार लगया निशान न फेरेना परे किरा बेटे मैं एस खौन लगया जेड़ा बंदा आलसी होगा न उदा निशाना अहजा होगा तीज़ा तीर कड़ लिया मरया फिर दो फुट परां गया किरा बेटे मैं एस खौन लगया कि जेड़ा बेत्यान होके तीर मारूगा न उदा निशाना एमें लगूगा बच्चे तो उदर देखन भी हो की रहे है मेस्टर ने चौथी पजमी पर कर दे जरो तीर मारा जमी सेंटर च लगया कहना बेटे ए है उस्ताद ना अला तीर तुसी सारे ने एसे तरीके नल तीर मारने ने बिच बैठा हों दे एक एदे बर का शरारती कहना उस्ताद जी एक उस्ताद ना तीर दबारे मारी हो उस्ताद जी एक उस्ताद ना तीर दबारे मारी हो दमाग ला गया कहना बेटे सूर्ज छेपरे है ते सूर्ज छेपर तो बाद मैं निशाना नहीं लोंदा ते हाँ, कल नो प्रैक्टिस करांगे ते बिलकुल शुरू तो करांगे मैं तो नो सारे सखाऊंगा भी बेत्यान नलके में, आलसी नलके में ते बिच दी मैं दासे दूंगा भी उस ता दान तीर केड़ा हुंदे मतलब यही था है बंदेरा दमाग, क्योंने किस तरीके राल अपने बिजनस नो चलार के जीगा आओ, उन्हें यह ना सोचे भी अच्छा रमन सर बिलकुल मैच होगी गल मेरे कोड़े पढ़दा स्टूडेंटें नी जुर्त रख सकता है कि 9.9 कड़वा दूंगा मैं तो सी रीडिंग नो पढ़ा होँदा मेरा तरीका देखियो तो नो फैन कर दूंगा वी यह एमें भी पढ़ा होगा कोई टॉपिक देखने हैं ते फिर बन देखने हैं कंसर्डरेटर दीप जी अपा लाइटा ही रखनी है ने ठीक है चलो जी कोई गल ने जड़ा टॉपिक है टॉपिक दा नेम है नौईस नौईस क्यों दी है अवाज किसे भी चीज़ दी अवाज होगी उन नौईस है ते आज दा जड़ा टॉपिक है वो बड़ा जादे इंट्रस्टिंग होगा ते मैं सारे नोई कल दा प्रामिस करना के एमें दा वीडियो अज तक मैं यूट्यूब ते कद़ी नहीं बढाया तै सब तो बड़ी कल youट्यूब ते बढाया नहीं बढाया दा मतलब नहीं पता पर मेरे किसे मैं ओफलाइन कलास जो भी है वे नहीं पढाया होगा जिड़े टेकनीक नम्हेतों वोन पढ़ाओंगा तुसी मेरी कलास पढ़के देखियों तानू पता लगवी रामन सर्थोनू छड के नहीं जान दे बस हाँ ज़रो पेपर कलीर हो गया होता जावांगे देखो सब तो चंगी गल कोशन कोशन हैंगे ने दीप जी पूरा वदिया तरीके ना बढ़ाओ वीडियो ठीका पता लगजी कोई है बंदा जिड़ा कम कर दे सब तो पहला 14 तो लेके 18 कोशन ने मतलब 14 तो 18 लगबग मिला रहा है 5 कोशन होगे कल में पता ने की हो रहा है जी मैंगा A, B, C, D, E मैंगा 10 होगे गिनती हो पहल लगया जी गा सोनो जदो कदे फैलेंदा ब्लेक्स करनी है ने मैं अपने सारे स्टूडेंटनों ये दसदा जेडी टेकनीक तनों मैं करवाऊंगा तुसी उन्हों सेम अपलाई कर दी हो तो उन्हों कासे दी लोडनी कैसे बंदे तो आस रखन दी लोडनी इक कलास थोड़ी लाइफ बदल के रख दूगा ते तो उसी सारे एक काऊंगे वी रमन तेरी कलास करें मैस नहीं कर दे शुरू कर दे हैं जदो फैलन दा ब्लेक्स करने हैं तो सब तो पहला नो मोर देन टू वर्ड्स और आ नमबर मैं अपने सारे स्टूडेंट ने कल दास था जदो अपनू इंस्ट्रक्शन दे विच देता के नो मोर देन टू वर्ड और आ नमबर इदा मतलब बड़ा साफ है के हंड़र परसेंट में शौर है के नमबर आएगा ही आएगा वर्ड भी आऊगा ते नमबर भी आऊगा फिल इंदा ब्लेंक दे विच लाइट हैगी अपने पिछला एसी लाइट जैक करो देखियो पिछला एसी ओन नी ता हमेशा एक गल दमाग चे रखो टू वर्ड ते नमबर जे तुसी फाइव निया फाइव फिल इंदा ब्लेंक खर लिया ते एक भी जगह ते ता नो एंसर दे विच ले नमबर नहीं आया ता समझ लिए हो कि एक कोशं दा घलत है शुरटी है मतलब ए है कि फैल इंदा ब्लेंक दे विच लेंदा नमबर आएगा ही आएगा इनुस 16 कि में करनीया ने टेकनीक की है यूज कि में करने गा आओ, concept दिखाऊ ना मैं, first question है, मेरे को ले 14, कहनदा, nowadays, it seems difficult for people to avoid the effects of living in a noisy world, त्यानल सुनो, के ना अज कल, nowadays, क्यों गया, अज कल, यह लगदा है, यह seem होंदा है, के बहुत जादे difficult है, बहुत जादे ओक हैगा, locally avoid करना effect का दे noisy world दे, मतलब के एस शोर शराबे दी दोनिया दे, विच असी ignore नहीं कर सकते, 29 सानु केते ना केते मिलूगा, केते होर्न दा मिलूगा, केते बॉंम बलास्ट दा मिलूगा, केते ना केते सानु 29 से जड़ा, उन मिलेगा, केना, जड़े hazards 29 सोंदेने, hazard 29 सोंदेने, खतरनाक आवाजा, dangerous जड़े हैजर्ड नहीं सुन्देने और देंजर्स नहीं सुन्दे या कहना इस दा साउंड बियोंड एन एवरेज ओफ डैश अकॉर्डिंग टू एन एजनसी डेफिनेशन बड़े सोखे तरीकी ना पड़ा हुना बड़े बेस्ट तरीकी ना पड़ा हुना कहना अज कल जे और आसके यह सोच दिया अथी अवाज नो अपटकर दांगे ओता नहीं होगा अवायल अवाज अवाइड नहीं होंदा क्योंकि हर जगाते सानुक अनुक केतेंड मिल दी है साउंड सानुक केतेंड मिलूगा एन्सर लबबंदा तरीका कहना जड़ी हैं जड़ी आधिश आफडैश है ना जेडियां डेंजरेस नौइश ने जिनना दी एवरेज-आफडैश है अकॉर्डिंग टू एजनसी डैफीनेशन जे मैं दि जगाते होंगा मैं पेपर चब बैठा होंगा मैं पते हैं सब तो पहला की देखूंगा विचे किते मिनू किते एजनसी ड definition दूजी गल hazard noise ते तीजी गल मैं देखने की ओधा average of किन्ड नेगा ते सब तो वदिया गल की है उपर में नो नहीं देता होया भी आज जी कल noise नो ignore नहीं किता जा सकता अवॉइड नहीं किता जा सकता दमाग paper किन्नी fast answer निकलूगा hazard noise agency definition ते ओधा average आही गल है चलो answer लबन देली मैं अरे गल होर सकतो important है question number किन्न मैं 14 मतलब एक तो लेके 13 question आगे paragraph 1 14 तो लेके 26 तक paragraph 2 मतलब passage 2 ता definitely starting चाहूँगा चौदमा question है ता शुरू करे या answer लबन देली बाई जी मैं आया इत थे तुसी ना एक बड़ी वदिया एक line लिखी हुई है तुसी बड़े खोश होंगे कहनदा in fact it is difficult today to escape sound completely line match करी है करना तुसी यह रिखो उन्हें अपनों किया से भी अज कल असी noise नू इगनोर नहीं कर सकदे avoid नहीं कर सकदे जमी अपनों line में लगी भी infect असी अज दे time चौथे nowadays ही में लगदा है उरे today असी escape नहीं कर सकदे sound नू completely हुन दमाग चौपते केड़ियं केड़ियं गल्ना से गिया मेरे माइंड ची सीगा hazard noise पहली गल मांदो गल एजनसी definition hazard noise आब एठ है एजनसी definition आब एठ है मैंनू की चाहिदा सी के ओदा average किन नहीं गा आहीं चाहिदा सी गा ता यह शुरू कि थो है आपा देख्या अपा इत्थो भी देख लो चाहिए इत्थो भी पढ़ ला ने है says his agency definition to hazard noise is a sound that exceeds the time weighted average of 85 db a अपना accurate answer किया गया 85 dba तुसी बड़े आराम नल देखो एक कताव उपर line सेगी के आज दे time चाहसी उन्हों escape नहीं कर सकती खत्म हो गया पर दुझा मेरे कोड़े point की सेगा कि जित्थे मेरे कोड़े agency definition मिल जे keyword आ मिल गया दुझा keyword सी hazard noise मिल जे आ मिल गया आपनों की चाहिदा सी उदा average ता उदा average किया आ रहा ता average हो गया 85 dba मैं मेरे student में के बड़ी ला देना एदे चा 85 एक हो गया dba दो जा हो गया मलब दो हो गया हुण मेरी गलतिया नहीं सुन लियों जदो वी कदे reading दे विच एंसर उतारनेगा ना सारे अखर कैपिटल होने चाहिए ने मेरे प्यारे student ए ना होवे के तुसी बहुत चंगे तरीके ना एंसर लब लेया पर जदो उतारन दी बारी आई फिर जीरो फिर तो तो लबे ही नहीं तुसी एक की है एंसर लाओं दा तरीका पुत्त ए होना चाहिए ताड़ा लुक अपा जे एंसर लाओंगा न मेरे किसे भी बच्चे नुमें एस ला नी देऊंगा कि उने कर्सेव दे विच्च अपना एड़ा एंसर है ओ लिखने नहीं लुक किसे भी स्टूडेंट ने वेट अपना एड़ा एंसर है आपके मेला मागे 85 दी बी ए इस इस कॉल्ड राइट एंसर कोई बच्चा जे डी में लिख दूगा तक कंप्यूटर ने चेकना नी हैगा क्योंकि लोवर जेड़े लेटर ने कंप्यूटर चेकना नी हैगा सारे कैपिटल चाहिए ने पहली गल दूजी गल ना तड़ा एंसर उपर ली लाइन दे ना टाच होना चाहिए ते ना नीचे ली लाइन ना टाच होना चाहिए एंस बिलकुल मेड़े छोना चाहिए पहला एंसर सैटिस्फेक्शन है कि कोई प्रॉब्लम नहीं ना अपा का दे सारे ते गई सी कीवर्ड दे सारे ते पहला एंसर आपने बड़े वधिया तरीके ना लब लिया होना अपा की करांगे में ही सेकेंड हैगा ओ देखांगे सेकेंड क अपना कोशन हो गया मतलब आपने किते पढ़ने का डन हेर केना एक साइन्टीफिक स्टडीज होया ओवर दा इयर्ज फ्रॉम दा मेड़ टू लेट नाइन्टी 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 आता सब तो सौखा हो गया कि जदों आपने लोकेशनल बनी है जे मेरे स्टूडेंट नो एक नुमेरिकल नंबर आ गया वो बहुत सौखा मिल जूगा मतलब बड़ा साफ है के एक साइन्टीफिक स्टडी दी गल ले एक एयर फ्रॉम मेड टू लेट निटी निटीज मेरे लिए आ एक लोकेशन होगी जिते मेनों लेके जाओगा कहना की चौँद है कहना है कहन एक्सपोजर तो सर्टन लेवल्स ऑफ साउंड कैन कॉज़ डैश बाए सर्टन एज कहनदा एक स्टडी है जडी साइन्टीफिक स्टडी है कि बहुत आ देखो ये देखो किने वरियत रीके ना लग सूंगा एक साइन्टीफिक स्टडी तो एक गल पता लगी है के ओवर दा एर फ्रॉम दा मिड़ लीट नाइंटी नाइटी नाइटी एव कनफर्म दैट इक गल पता लगी इक गल कनफर्म होगी के जड़ा ना एक्स्टेंड एक्सपोजर उफ सर्टन लेवल अफ सौंड है मन्दब जड़ी आवाज है ना उस उस एक लेवल तो वद होवे जड़ा उमर ते आके एक एज ते आके केड़ी चीज जड़ी कॉस होगी जह आवाज जड़ी ओ बहुत जादी होगी ते इक स्टडी तो आगल पता लगई होगी एंसर लबबन दे ली चाहिए दा की वर्ड जित्थे मेरे कुले मिड्ड लेट नैंटी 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 जोगा पहली मैं देखूंगा दुजी गल मैं यह देखूंगा विकिते एक्स्टेंडड एक्स्पोजर सर्टन लेवल ऑफ साउंड जादे साउंड दी गल हो रही हो वे दुज्जा ओदेना की कौज हों दैं एक सर्टन एज ते जाके तुसी देखें किने वधिया तरीके ना एंसर देख स्टेंड दे लेए में मेड 1990 दे इत्ते वरा दमाग है इस्ते लोजी वेरी गड़ा तुसी श्यायद दुसे आगल देखो वी किना सेकेंड में वे दो एक लोकेश्न मिलिया पहली गल मेहा में मेड नैंटी नैंटे नैंटी स्टडी आवरे देता पानू एन आए ओएस एच स्टडी मालों बापन स्टडी दा नाम देता भी कोई एन आए ओ जो भी है ए स्टडी है मिड 90 90 ए शो देट 90 % ऑफ जड़ी है कोल माइनर जने कोल माइनर के उंगा ने खाना जे तो कोला मिल दे डैफिनेटली ओथे बहुत शोर श्रापा होंदे क्योंकि dynamite फट दैं खड़का हूं दै जितों कोला निकल देगा हना कैनदा आपका अपने किता स्टड़ी मिल गी सांटिफिक 1990 भी मिल गया तह ओथी रितासी भी इक साउंड जितने बहुत जादे होवे ताव देता कोल माइनर जितों कोला निकल दै न उत आथे बहुत खड़का होंदे बहुत साउंड होंदेगा के अंदा हैव हीरिंग इंपेरिटेंट बाई एज फिफ्टी टू ओत्यों ने दिता से एक सर्टन एज इत्थी अपनों एज विदस्ती ता ओदेनल केडी चीज है जड़ी हैपन होंदी या हीरिंग इंपेर्मेंट मलब आपना एंसर हैगा ओ निकल गया के जदो एक साइन्टिफिक स्टेडी दा मतलब हो गया इहे पहली गल दुझा मिड नैंटी नैंटी इस हो गया इहे तीजा उन्हें दिता से एक्स्पोजर साउंड हो जे बहुत जादे हो जे कोल माइनर उदेनल उन्हें की क्या से भी आचीज कॉज होगी आचीज वापर जूगी हीरिंग इंपेर्मेंट हो जूगी बाइदा एज ओफ फिफ्टी टू बवंजा साल दी उमर दे विच्छा के लोकानों एक हीरिंग इंपेर्मेंट हो जूगा तोसी एज देखो कि सारे कीवर्ड मिल गे पर सारे किने डिफरेंट लूक के पई सी आचीज मैंने सब तों इंप्रेस होया कि कोल माइनर कोल माइनर ता ओही हो गया ना जिते कोले दी खांच किना रोडा पेंदेगा दुजी गल आचीज किनी बदी आगे उते साइंटिफिक स्टडी आउर उदा नाम देता एक दिता सी सर्टन एज बाइदा एज फिफ्टी टू सर्टन एज भी देता अपने देखने से फिक केड़ी चीज होगी ता एक कोई हीरिंग इंपियरमेंट होगी कोई बमारी होगी जड़ी कनना कुनना नों सुनन दी कोई प्राबलम होगी मतलब कि जदों कोई बंदा लगातार एक जगाते कम कर दा है जिते बहुत खड़का होए ता ओस बंदे नों एक आप प्राबलम है जड़ी ओ आएगी आएगी दो कोईशन होगे है ओके सर लास्ट तक केंड़ा मतलब है है मैं तुक्का मार की नहीं पड़ूंदा मैं हर बच्चे नों एक टेकनीक नार पड़ूना के बच्चे नों लगे भी आ रहा एंसर ता एंवे निकल देगा थर्ड कोशन ते होने है फिर इस तो बाद एक बड़ी वदिया गल रसूंगा लव जी थर्ड केंदा ए हो गया साटन एज फिफ्टी टू देता सी ठीका पुता अगला केंदा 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 फ्रॉम दा टे बच्चे उनना दा उनने कोई टेस्ट ले लिया फिर की पता लगया इट वाज फाउंड वेरी गड़ इट वस फाउंड मतलब के एहे चीज है जीडी ओ लभी देट दोज हू आर कॉंस्टेंटली एक्सपोजड तो एक्सेसिव नॉइस में हैव ट्रॉबल इन डैश साउं डिस्टिंक्शन मतलब बढ़ा साफ है बवंजा सो उननजा बच्चे उपर टेस्ट ले आ गया बवंजा सो उननजा बच्चे उपर टेस्ट ले आ गया एं चीज फाउंड करी गई जेडे बच्चे कॉंस्टेंटली एक्सपोजड टू एक्सेसिव नॉइस जेडे बहुत जादे खड़के ोड़कर लियह जगाते रहं दे ने जिदे बच्चे खड़के ड़के लियं जगाते रहं दे या उननों ट्रबल हमां थिया इनेंट डैश साउंड डिस्टिंच्छन मेरे लिए कीवर्ड पता है किटे किटे हों कि मैं ऐन्सलबना होया मैं देखुंगा ब एक्सेसिव नॉइस जादे नॉइस दी गालोरी होवे एक्सपोस्ट दी गालोरी होवे तुसी देखिए एंसर के ना वदिया लबने आप अपता यह देखने भी ट्रबल इन डैश कादे ज़े ट्रबल हों दिया लव जी एनू लबन देली पुत्त अप आप सब तो पहली ची ता आ मिलगे इस टोके बवंजा सो उननजा ते एक ना बड़ी वद्य इंपॉर्टेंट गाल दसना तानू तुसी एक प्लीज एक तानू बड़ी इंपॉर्टेंट गाल दसना तूनू काम मोगी गार्ना देखो आप कोस्ट्ट देविचीन ने की गिता हुया है फ्रॉम दा टेस्टिंग ओफ फिफ्टी ता फाइफ थाउजन तूहंड़ फॉर्टेंट दोवर कॉमा दिता हुए ना जदो एक कॉमा दिता होवे इदा मतलब है कि जिड़ा एंसर होगा सेम पैराग्राफ दे विच होएगा पर दो चार पांज लाइना छटके होगा एक क इदा मतलब ही हो गया नेरी दमाग चे तुसी देखो मैं सननेम के ने कटगी लेंगा मैं सब तो पहला पुत्त बवंजा सो उननजा चिल्डरन कट लिया चलो ति दूजी का ना उत्ति साउंड डिस्टिंग्शन सी गा उरे साउंड डिस्क्रिमिनेशन है दो मिलगिया यह उसी देखो कि ओधर दिता से गा के ट्रबल उरे दिता डिफकल्टीज मतलब ट्रबल डा डिफकल्टीज एक्सेसिबस सूंज इक्सपोसर मिल गया क्या थे एक्स्तिंग होगी आप बच्चेंगा देउंपरीन आते sound discrimination मिल गया distinction दिता हो ऐसी गा trouble दा difficulty मिल गया excessive noise भी मिल गया exposed the exposure मिल गया ते एक word बचेया that is called high frequency तो सिरे को insert किने तरीके न लब लेया मतलब बड़ा साफ है के केंदा है but continued exposure to excessive noise can lead to difficulties उदर के जी trouble उरे difficulties कादी नड़ होगी high frequency नड़ होगी that's it is it okay 10 question एक गल हो ते अनल बड़ी वदिया राजना के न एक न अपनी तेन कोशनों के दो रहेगे लेडी दे जवाब देंच ते जैंट्स दे जवाब देंच फर्क बहुत है ते आनल सुने बड़ी वदिया का लज सुनगा एक जगा ते लेडी जवाब दिया ते एक जगा ते जैंट्स इज फर्क की है मैं बड़े वदिया त्रीके न रजाजना के दा है दुनिया गोल है दुनिया की है गोल है एक्जमपल देना जिए का चुहा ऊपनी जिनानी तो डर ते जिननाड़ी फेर चुहे तो डर दिये ये दुनिया गोल है भाईजी, ठीक है, गांधा इनदे दसन्दा तरीका, मैं दसन्दा, गांधा एक रात पतनी करेनी आई, पती ने पुच्या किते सी, के दी मैं अपने फ्रेंड देकर इसी गी, उन्हें उदियां सारियां से लियां फोन ला लेया, कोई से लिक दी मेंनु दे मिन मुक SUS मिन्हें मली कोई है काइखने का रचिकर हुआ कोई आये हैं पटी रात नो आया निं अगली सवेर पत निकेने करें सी यह ला अपने दोसता निकरें सी शक हुए यह फोन लाना पहले चार नो फोन लाइहां करें साडी स дети साथ देगरी सुता पे ऐसी पंज में नो फोन दाया के ना हाँ उपर चबारी ची सुता पे है लास्टर ने सिरही कड़ाता के ना जगामा जगामा के ना मल यह वी फ्रेंडिशिप है यह वी दोस्ती है मैं जदो पड़ा उनना होना मेरे को ले टॉक सुन दिया ने के बच्च दी गल है कि एक जहाज दा पाइलट से गा पाइलट ने की किता जहाज दे विच कोई तकनीकी थोड़ी बहुती खरब भी आई तो उन्हें सोचे अभी क्यों ना में नो एथे लेंड करवाला थोड़ी बहुती प्राबलम है ठीक हो जूगी मैं फेर उड़ी जूँगा सारी गल्द से वी मेरी आप प्राबलम है मेरे जहाज कोई थोड़ी बहुती प्राबलम सी मेंनू लग गया वी मैं लैंड करवाला जहाज कुदे क्रेश ना होजे मैं तांग कर किया या मिन्नू होर कोई मकसद नी फोजी कहने तु दुश्मन हो सकते हैं वो कहना मैं कोई द रखेया वो तो सवाल जवाब पुछे पाइलट ने सारे जवाब देते वी मैं गलत बंदा नी हैगा मेरे जहाज कोई प्राबलम सी मेंनों नीचे लोणा प्या सारी रात सवाल जवाब पुछन तो बाद फौजीया नों यकीन आ गया वी बंदा चंग है बंदा माड़ा न ज़ओ प्याणाल एक गल सुनो अगे तो कदे भी रनवेते ना जिए हो पहली गल अगे तो कदे भी रन वेते ना जिए हो आज असी तुन्हों माफ कर देएं तुसी जा सकते हो औrakा उन्हें खुशी कुछी चाहिं चाहिं ग्राट चल गया दो दिन बाद ओही जाज ओही प भी इन्हें कि अभिए कि हॉँ आप इत्पा कि अने ंद डो जुब करें today कि अब मत कैं दो तो मेरा जोट लिना थी न अब पर अ सार मेरे पर दार ये बस परिदास्थ te तो नहीं रख्या दी ना मेरा कर बाच जूगा चलो आजो अहीं कोशे रहा करो अहीं पढ़ा करो एनरजी ना पढ़ोंगे ना बैंड दे क्योंकि मैं बढ़क दे हूं दे या लग जी आपके ने अपने को ट्रेंगे दो कोशन्स यह भी बड़ी बैस्ट करा हूंगा ते आ को नो पढ़ा के ता निता न कर दूगा भी ओए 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 बास देखो कोशन है कैना दा इफेक्ट्स ओफ साउंड डू नोट स्टॉप विद इयर्ज जेडे साउंड दे इफेक्ट ने ना एकला इयर दक नी सीमत हैंगी यह नहींगा वी बहुत आज है शोर श्राबा ते अपने कन खराब हो गई ना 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 कैना होर किया है कैना एक्सपोजर टू नवाइस में लीड़ टू अन इज ओफ डैश एहे होर चीज नू वी किसे नू अन इज कर सकते जे कोई बंदा बहुत जादे शोर श्राबेली जगाती रहन देगा यह ब कना तक इफैक्ट पहूगा यह दिनाल उन्हों एक होर कोई चीज है जरी अन इज हो जोगी आपा ए देखने भी जे कोई रौड रपेते रहन कन दी बंदे नाल नाल उन्हों होर कीड़ी चीज है जरी ओ अन इज हो ँन दी यह एक होर केड़ी बमारी है जड़ी उनों लग दी है कोई अनईज हो जान दी है तुसी एंसर लब्बन दे ली मैं देखूंगा भी किते इफेक्ट साउंड दा इयर दे उते पहरे होवे तिप जदो मैं इनों लब्बन दे ली आया लो पहली लाइन चे दिता हुए है सामझे किने वरियत रिके ना दिता है कि दा इफेक्ट्स ओफ साउंड दो नोट स्टॉप विद दा इयर जेड़ा इफेक्ट है ना साउंड दा एकले इयर तक नहीं है गा होर की है कहनदा नौन ओडेटरी एफेक्ट्स ओफ नौइस एक्सपोजर आर दोज एफेक्ट्स दो नोट कॉज हीरिंग लॉस एदे नाल ए नहीं है गा विकला हीरिंग लॉस होगा सुनन शक्ती बग जोगी बट स्टिल कैन बी मैजर्ड की मैजर किता है नहीं है एज़ अईविट्र ब्लड प्रेशर एदे नाल ब्लड प्रेशर दी प्राब्लम भी आ सकते है वद सक देगा लॉस ओफ स्लीप भी हो सक देगा increased heart rate भी हो सकतेगा cardiovascular कुछ भी concentration है भी हो सकतेगा difficult breathing है भी हो सकतेगा and changes in brain chemistry भी हो सकतेगा उदर अपने तो question एक पुछे ऐसी का वी जेड़ा कला ए ए एर ते stop नी होंदा होर केड़ी चीज अनीज होंदी है एक ना इर ते stop नी ना पर एथे ता पांत पांत दिया बमारियां लगातिया होन जाता एता है नी ना मैं अपना answer लिख के आउंगा विस्सार blood pressure loss of sleep increased heart rate अलवाम बड़ों बड़ों जेड़ा ठीक है और रख लो एवेता होंदा नी होन प्रॉब्लम एवी है के कार्डियो बड़ों जी ब्रीन केमिस्ट्री जी ब्रीधिंग और कोई बड़ों बड़ों पाबी जी लर्निंग एपिलिटे एकुरेट जेड़ा answer है दक तक ओने जेड़ा बचे एकुरेट एंसर है ओए क्यों गया तू ना पढ़ी में तरह आई लट सो प्रोस आउट जी लोग कहां दा एकुरेट जेड़ा answer है ओए किते लिखे पहला थोड़ा मैं हाल करा बूरा एकुरेट जेड़ा एकुरेट एंसर है ओए लाइट है लाइट है लाड़ किया जा पढ़ी में टिकटा होकर थे वीडियो नहीं हो गई हाँ जी सुकमीन जी चलो मैं थोड़ी कहल्प कर जेड़ा एकुरेट एंसर है बचे ओए आ रहे है देखो ब्रीदिंग एकुरेट एंसर है ब्रीदिंग ऻहन मैं सैटिसफ़ाइब कर ओंगा में पैसे ले नहीं मैं थोड़े पैसे खाए यह मैं थोड़े पैसे लुटके खा गया ठीक है आजो satisfy कर दा उदर उन्हाने क्या सिगा भी केड़ी चीज है जड़ी केड़ी चीज है उन्हाने पुछा थी प्रेशर एताव्वट गया बाद गया डीफिकल्टी अटाव अफ सलीप है इताव खत्म होगी रहते ही इसली कोई गल नहीं increased heart rate ये भी वाद गया काड यो जो भी है ये भी कोई heart दी बमारी है पर difficult की होंदे that is called a breathing उदर अपन दिता सीगा unease ते unease नेम होंदेगा difficult ते accurate answer जिड़ा बचे होगा गया that is called a breathing तुसे ए देखो इन्या सारी बमारी लिखती है बच्चा confused था होगा ना मैं कीनों इंसर लावा पर एगल याद रखी हो आवरे देखो इन्या की दिता आवरे को के ए लीड करदा है unease करदा है डैश unease करणदा मतलब की हो गया difficult समझ देखो मेरी कहला last question है गा अरे भी सुन दो बहुत सारे बच्चे कोई brain chemistry ला रहे है सी गा कोई की ला रहे है सी कोई की ला रहे है ना learning ability ला ले है पर एंसर निकल गया breathing क्योंकि जड़ी difficult हो रही सी unease unease मलब के easy ना होना ओखा ओखा क्यों रहे है सी करदा breathing हो रहे सी बाकी ची जड़ा आपे वदगियां वदियां हो यहां तो मतलब नहीं सी last question है गा कहनदा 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 यॉर्प हैज टेकन स्टेप्स on the noise issue यॉर्प ने स्टेप्स ले ले noise issue नो clear करन दे तन पता है एक बंदा टो एच डिग गया एक बंदा टो एच डिग गया बड़ा टो आसी गा हर एक देखना ले बंदे रे विचार आपो अपनी क्योंकि जहेजा बंदा हुंदे न उदी सोच ओहेजी हुंदी कोड़ो एक संत लंग रहे सी कहनदा पापानी सजा मिलगी मिलगी पापानी सजा वो थे कोई एक आप्टीमिजम बंदा लंगे आशावादी जेड़ा हर गल नो पॉजिटिव सोच रहेगा वो कहना चैले शोकर है परमातमादा तुम मर्या नी मर्या नी तुम एक निराशावादी लंग रहे होंदे को नो नो ये नी निकल दा चांड से नी है गे निकल दे बंदा एको टो एच है सोचन दा तरीका देखो हर एक बंदे दा संत की कहनदा कहनदा कोई पापांदी सजा मिलगी आशावादी कहनदा भी चाले शोकर मना तरी जान नी गई निराशावादी कहनदा ये निकल दे चांड से नी से घाल खान में ये डा फिल्योसाफर हंदे ये जोडर लूंगा सोच दे तू टो एच है के तू टो एच है का तौई तेरेच है तू टोएच है का तौऊ तेरेच है एक जनान नी की बंदा Jappakar Kenyuk इना बार कर लो किला कर दिक दिक दिके कद अनगे A को भार ते कोड़ भी ना न ना ते मैं मु भी आज़त हो लंग आज किले की ने पेहरेंगे का बार कड़ेंज ने पेहेंगे लेओंगे हो और भी डाक्टर कॉनला की पता लग वहीं मुआ कि टुटी है teacher कहना जे इनु ग्यान होंदा ता देगदा ही ना वो दा दोस्त आया उन्हें हाथ पाया बार कड़ ले गल खता हम ओ कहना थो नू सोचण दे हरेक बंदे अलगलग तरीका होंदा है चंगा दोस्तों ही होंदा है जिड़ा सोचदनियों कर दा दे गल खता हम ठीक है न जिननी बड़े बंदे ना यारी दोस्ती होगी न ओकलिया सलाहां देऊगा पैसे नी दिन दा जिननी छोटे बंदे ना यारी दोस्ती होगी न ओ थोड़ी मदद करूगा खाली दरते गई नू मोड़दा नियेगा हो इस प्रेक्टिकल चीज जाने गया है लास्ट कोशन यॉरप ने टेकन कर ले स्टेप्स ऑन दा नॉइस इशू देते बिग सिटीज ऑफ ओफ ओवर तू लेक फिफ्टी थाउजन पीपल आर क्रियेटिंग डैश तो हैल्प क्रियेट नॉइस पॉल्यूशन पॉलिसीज कीवर्ड ना पहला सब तो वधिया कीवर्ड केड़ेगा कोई साल होवे कोई नंबर होवे तू लेक फिफ्टी थाउजन पीपल आर क्रियेटिंग डैश ताई लख बंदा की बना रहे है की बना रहे ताई लख बंदा हैल्प करन वास्ते नॉइस पॉल्यूशन दी पॉलिसीज मैंनू एंसर लबना बहुत सौखा हुगा क्यों मैं मैं देखूंगा जिते टाई लख पीपल दी गालोरी होवे मैं देखूंगा जिते यॉर्प दी गालोरी होवे उन्हाने कोई स्टैप लेले हों नॉइस नू लेके मैं ताई देखने भी टाई लख बंदा केड़ी जीनों क्रियेट कर रहे है बना रहे हैगा ताके हैल्प ह जोजे नुआइस पल्यूशन पॉलिशी दे उते हैं तुझी देखिए किना वदी एंसर लभूंगा मैं अराम ना काली ता है नी टाइलक पीपल यॉर्प दा यॉर्पियन ठीक है नुआइस पॉलिशन पॉलिशीज तुझी यहां देखो एंक इवर लबलन होना मैं मेरे कोड़े ता डेली हर चीज है हर चीज नुपढ़ाउन दा एक टेकनीक तरीका ता मैं एच ओना के जेड़ा बंदा मेरे को पढ़ना वे लगे सब्टो वदिया की कहना यॉर्पियन कंट्रीज ने जेडिया ओते ताहिलक पीपल ने जेड़े आर क्रियेटिंग नुआइस मैप्स ओ की क्रियेट कर रहे ने नुआइस मैप्स लुक्रियेट कर रहे ने ओफ दोज सिटीज तो हैल पॉलिशी जेक होसा अनुआइस मैप्स अंपो सब्तोद चंगियां गकीने बंदाश मैव सारे एंसर की सीकेस्थी सीक्वेंस एवरेज कर ली हैजर नौइस ते एजनसी डेफिनेशन नाल अगले कोशने विचे साइंटिफिक स्टाडी दा नाम दिता होया सी साटन एज दा वी दिता होया सी हना ते वोदा कॉज देता सी गावी किया हुगा आता मेडल लेट नाइंटी अपनों लब लिया सी का बवंजा अगले चेकन कले एयर सकनी अन इज डिफिकल्ट आ कर लिया सीगा यॉर्पियन लाब लेजी टाई लाख लाब लेजी करियेटिंग अनौइस पॉलिशन पॉलिशी तो से यह देखो वी कैसे लेवल तेया कि अप आप पड़ेया अब आज बैठेगी मेनू पते है पर मेरे क आइना कि देलों पड़ाओना भी किसे नों लगी अप पंच कोशन करेया तुका किसे जी मरवाया ते सब तो बैस्ट तरीका सी मेरे पड़ाओना ते मैं चोना मैंने अपना फरजन भाया थोड़ी वारी है थोड़ी जो केड़े बच्चे अपना रिव्यू पंजाब बीच इंगलिस चीनी चाहिए पंजाब बीच केड़ा बच्चा आज दी कलास नो डिस्क्राइब करना चाहूं लगी तुसी माइक पड़ सकते हो तर कैमरे देखे बहुत उची बोड़ सकते हैं जी एबरीवन सा आज दी कलास मेनु सर्दी बहुत ही बढ़ी लगी सर पंजाबी पड़ा देनें गे जो मेन बहुत ही बदिया लगदा क्योंकि मिने बपंजाबी बच्छ बाधी बदिया संग यो लगए में पंजाबी नेयुट अपड़ी बचेश आज़ाए इदना लगदा दा किसार जी में कोल की दिमाक देश पादान देनें गी मकदिए लेके मरियां यह जर रहाख पाच्छ करते हम फोग श करते हम ठाम्राइक के लाज बहुत थ करते हैं होग जर नहीं कुछी दशने था नाप्स प्रप्सेटीं। हो रहां गर्मार ते सुखमीन हो और गेडी दी लाख व्यूत अप गया तुसी प्लीज मैं टानू सनना चौना है जी दीप देखे एना परूँ केमरें बहुत चंगे स्पीकर में तो सी दास्तों तुसे के थो आयकता हाँ जी मैं अम्री सर्टों आ ते मैंनू इत्थे आइल्स टी ट्रेइनिंग लेंगें दो मिन नी हो गया तो मेरा आज तक दाई है कि शायद मैंनू पहला मतलों बहुत सार जी नंबर नाल क्रैक करांगी थेंक्यू सो मच स्वमन मैं ताधी दावारी मिनू पते हैं लेओने वीजी मिनने जानके वेरी गुड़ पड़ो जी वेट कर देप करके हैं मैं तर मैं तर मैं कुझी सर बैटके आपके आपके लोग खड़ी रहों चुंगी कालें आपीडें मैं ताधे सोनना जाना थे पड़े मेरे खास होंगे ते बहुत बच्चे सोनना जाने था थाड़ी ओके प्लीज लाओड बोलके एवेरीवन ओड़ो एवेरीवन मैं नू सब तो बदिया गाले लाग दिया कि इननने ना इंगलिश नू पंजाबी मंगु सोखा कारता है कि अधे पहला डिफिकल्टीज आंदियां सी किया कुछ कोश्चन नहीं सी सामझ आंदे जिदा इनने ट्रेक्स ने गया इस्पेशली जेडे अपा है लिस्ट ऑफ हैडिंग्स लाब दिया ओदे पहला कि इसी लिस्ट ऑफ हैडिंग्स नू देखते सी बट उनना नू जद इन सो एवरिवन जिनना हो सकेया अजरमन शर्माने जिनना मेरा दिल करें सच्छी मैं बहुत खोशों के पड़ाया ते प्रमातमा सुख रखे मैं रोज एनना जोर ला के पड़ामा ते डेफिनिट ली ता नू पड़ा वदिया एक सकसेस दा महौल होई सो थेंक्यू वेरी मच ते अज दा क्लास आपा यूट्यूब ते भी अफ्लोड करांगे ते सारे ने कोर ओवर्थू कर दे बस फास्ट कर दे सारे ने बोगे दखा रिचे ती स्पीड चा स्पीड येस वेरी गुड ते जिनना जिनना ने पेंड़ाज नहीं ता से भी मैं आईल्स नहीं कर दा स्पेशल लोना नो तब बिलकुल दिखा दे वी कौन के थूँ आया बहुत दूरो दूरो इन्हें ने दूरो आये होई हो दिलो दूआवाने मेरे पेंड़ परा हों तुसें मैं जदो जैद लाके जनना बेस्ट होगा ता नो पड़ा होगा ते मेरे यकीन रखियों मेरे य चैने मेरे चैनले बीज़ आया रिख जोग्ता कारी होगाँ